ऐसे चेहरे भयानक कहते हैं, अरे मुसलमान तो रजाई में और औरतें इनकी चौराहे पे।
योगी जी।
योगी जो है, हाँ, ऐसे भयानक भयानक चेहरे। तो मैं वो कहता है कि हिंदुस्तान छोड़ दें हम, अरे क्या भूत के डर से मकान छोड़ दें हम? इम्पॉसिबल है। हमारे कहते हैं अजान में फजर की में अस्सलातु खैरुन मिनन्नान, आओ कामयाबी की तरफ, अरे फेंक रजाई आंखें खोल हल्ला बोल।
के लिए दिक्कत नहीं है, वो अपना ही पेश कर दें पहले, वो अपनी नागरिकता दे दें, वो अपना कागज़ दिखा दें, कहाँ हम लोग पीछे हैं।
तो सही, मोदी और शाह तो आ नहीं सकता यहाँ, क्योंकि उन्हें डर लगता है।
हम्म
शाहीन बाग में कैसे चले जाएं हम?
हम्म।
नहीं,
किस किस बात का डर लगता है?
अरे डर और डर कोई वजह को मार देगा उन्हें, कोई पकड़ लेगा, बस डर लगता है, एक तरह का डर है, और क्या है। अब बताइए, इससे ज़्यादा कुछ और कुछ कह सकते हैं? भाई खीर वो जलेबी बटी है, दूध बटा है मथुरा का, गंगा जल बटा है, हाथ पर रख के कसम खवाई है इन लोगों ने, बताइए।
हम्म। ठीक है, हम और बात करेंगे। सर, क्या लगता है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऐसे लगातार किसी पब्लिक प्लेस पे लगातार प्रोटेस्ट नहीं कर सकते हैं, लोगों को परेशानियां हो रही हैं।
तो गवर्नमेंट को भी ये सोचनी चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं।
हम्म
बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है, ये इतना बलात्कार हो रहे हैं, तमाम तरह की परेशानियाँ, इन पे कोई नहीं सुझाव है।
हम्म
इसकी क्या ज़रूरत थी ये बिल लाने की? बिल ज़रूरी था?
हम्म
भूखमरी खुद है, देश के नौजवान भटक रहे हैं, भटकेंगे क्या करेंगे, करप्शन बढ़ेगा।
हम्म।
तो क्या यही करना है? तो भाई जो करना है करो आप, जनता की तो आपको फिक्र है नहीं, न जनता से कोई ज़रूरत है। यही अगर ज़रूरत होता तो आप इसमें ध्यान देते, इसकी तो कोई आवश्यकता नहीं थी।
लेकिन सरकार कह रही है ये बिल इसलिए लाए हम, जो एक्ट लाए हैं कि 20-25 साल से यहाँ लोग रह रहे हैं, उनको नागरिकता अभी नहीं मिली है और वो उन लोगों को जो सुविधाएं वो नहीं मिल रही हैं।
भाई जो हम कहते हैं जी, ये जो अभी तक जनगणना हुई या कोई भी सरकारी योजना हुई, वो किस चीज़ में आता है?
हम्म
वो तो इसी का अंश है ना।
हम्म
तो उससे नहीं पूरा हो रहा है जो कि इस महामारी में जो कि इसको लाया जा रहा है। इसकी तो कोई आवश्यकता है नहीं जनता को, इनको है, क्योंकि जो हमारे देश के मुंह पे थूक के गए हैं उनको लाने की फिक्र है, यहाँ की फिक्र नहीं है।
हम्म हम्म
इतना दिन से माँ बहनें बेटियाँ बैठी हुई हैं, आपका फर्ज बनता है, आप देश के प्राइम मिनिस्टर हो या गृह मंत्री जी हो, आपको सोचना चाहिए कि ये सब भी आपकी आवाम है, इन पे आके इनसे समझना चाहिए कि आप क्यों ऐसा कर रहे हो, क्या आपको तकलीफ है।
हम्म हम्म हम्म।
राजा प्रजा की पूछती है, प्रजा राजा की नहीं पूछती। ये तो इनको सोचना चाहिए ना कि बस अपने मनमान जो आए भैया कर लो, जो कि इसके लिए हमारा संविधान भी इजाज़त नहीं दे रहा है, आप ज़बरदस्ती थोपने पे पड़े हुए हैं।
क्या कर रहे हैं?
ठीक है, चलिए अंकल जी, जैसे बात की जा रही है कि जब 3 तलाक ये कानून लाए तो उन्होंने कहा कि मेरी माताओं बहनों के साथ अत्याचार होता, इसलिए ये एक्ट आया, लेकिन लगातार यहाँ 2 महीने से महिलाएं बैठी हुई हैं, ये भी तो माताएं बहनें हैं उनकी, अब क्यों नहीं आ रहे हैं वो?
अब उनको आना चाहिए इस मौके पे, देखना चाहिए। और ये दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, एक स्टेट के बजाय कई स्टेट हो गए।
हम्म
अभी 100 जगह की बात थी, कल पूरा हुआ 400 जगह हो गया।
हम्म
तो ये तो दिन प्रतिदिन बढ़ता जाएगा।
हम्म
और जब इलेक्शन ये करवाए तो इलेक्शन कार्ड की मांग थी, और उस इलेक्शन कार्ड से वोट लेकर के पीएम और गृह मंत्रालय जो भी बना तो वो मान था, उसके पहले करवा लिए होते तो उस खुद हैसियत में आ जाते कि इनका क्या होगा।
हम्म हम्म
इलेक्शन कार्ड की मान कम है, हम इलेक्शन कार्ड वाले हैं तो इलेक्शन कार्ड तो हकीकत नागरिकता है, एक किस्म से हमारा नागरिकता वही है कि नहीं है?
हम्म हम्म हम्म। नहीं नहीं, होम मिनिस्टर कह रहे हैं कि जिसको समझना हो मेरे पास आ सकते हैं, वो समय ले सकते हैं, लेकिन हम CAA वापस नहीं लेंगे।
हाँ, तो नहीं लेंगे तो ये आंदोलन बंद भी नहीं होगा, यह अनिश्चित काल है। जब तक ये नहीं लेंगे ये बंद नहीं होगा।
लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आज कहा है कि 24 फरवरी को कमिश्नर से कि हमें इसका जवाब चाहिए, ये क्यों है?
तो उनको आना चाहिए, यहाँ पूछना चाहिए, फिर अपना मुद्दा हम रखेंगे। अगर हमारी मांग पूरी होगी तो हम मानेंगे, अन्यथा नहीं मानेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है, हम सुप्रीम कोर्ट का आदर करते हैं। जो लोग 3 लोगों नियुक्त किए गए हैं यहाँ के लिए, वो आएंगे, उनसे हम अपनी बात रखेंगे। हमारी बात पे एग्री हैं तो हम मानेंगे, नहीं एग्री हैं तो नहीं मानेंगे। ये चलता रहेगा।
लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि विरोध करना सबका अधिकार है, लेकिन किसी ऐसे रोड पे या किसी ऐसे जहां जनता को दिक्कत हो, ऐसे आप नहीं कर सकते लगा।
अच्छा ये बताइए, अब तक आंदोलन जितने हुए हैं पूरे भारत में, क्या किसी बागीचे में या नदी के किनारे हुआ है? हमेशा रोड ही जाम किया गया है, रेलवे बंद किया गया है, तो हम क्यों छोड़ दें रोड?
हम्म
अगर कोई बताए कि कोई आंदोलन रोड से या रेलवे लाइन से हट के होता है तो हम लोग गलत हैं।
हम्म
आज तक रोड ही जाम किया गया है पूरे भारत में, जो भी आंदोलन हुआ है।
हम्म। लेकिन AMIT SHAH कह रहे हैं कि CAA से कोई दिक्कत नहीं है हिंदुस्तान के मुसलमानों को।
नहीं तो ये उनके लिए दिक्कत नहीं है, वो अपना ही पेश कर दें पहले, वो अपनी नागरिकता दे दें, वो अपना कागज़ दिखा दें, कहाँ हम लोग पीछे हैं?
तो कहाँ नागरिकता लेने का बिल है ये, एक्ट है ये?
नहीं, जो भी ये लगाए हैं, जो बिल पास किए हैं, तो उसमें बैठ के बात कर लें, सब तैयार हैं।
तो वो तो तैयार है बात करने का।
नहीं तो तैयार कहाँ, अभी कल बात थी तो पुलिस वाले जा कर के कह दिए शायद कि जो है अभी वो एग्री नहीं है बात करने के लिए।
हाँ
बात करने के लिए तो पूरा मंडल तैयार है। हमारी माँ बहनें जो बैठी हैं, 2 महीने से 2.5 महीना पूरा हो रहा है, वो तो सब जाने के लिए तैयार हैं। वो कोई व्यवस्था करें या यहाँ हमें बात कर लें उस पर।
ठीक है जी, बोलिए क्या क्या।
पहले तो हम मोदी की बात पे कहते हैं 3 तलाक पे उन्होंने मुस्लिम बहनों की मदद की, तो मैं कहना चाहता हूँ कि मेरे खुलूस की गहराई से नहीं मिलता, मेरे खुलूस की गहराई से नहीं मिलता, ये पीएम झूठा है, सच्चाई से नहीं मिलता।
आगे आगे।
और सबक दे रहा है 3 तलाक पर मुस्लिम बहनों को मिलने का, जो ईद अपने सगे भाई से नहीं मिलता। एक बात AMIT SHAH जी से मैं पूछना चाहता हूँ, क्या उत्पीड़न धार्मिक होता है? उत्पीड़न सामाजिक भी होता है, आर्थिक भी होता है, अनुवांशिक भी होता है, धार्मिक भी होता है। और मैं ये पूछना चाहता हूँ, ये जो कानून बनाया है इन्होंने, क्या ब्रिटिश भारत का हिस्सा है अफगानिस्तान? पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, इन्होंने 3 देश जोड़े हैं मुस्लिम देश। क्या ब्रिटिश भारत का हिस्सा है अफगानिस्तान? उसको क्यों जोड़ा? और ब्रिटिश भारत का हिस्सा श्रीलंका, भूटान, बर्मा, इनको क्यों छोड़ा?
क्यों छोड़ा? सही बात।
इनको क्यों छोड़ा हम पूछना चाहते हैं, क्या इतिहास नहीं पढ़ते हैं ये?
अखंड भारत में तो ये भी आते हैं।
कब तक भूरत, कब तक ये बेवकूफ़ बनाएंगे ये लोगों को? हैं? क्या उत्पीड़न धार्मिक ही होता है? अगर उत्पीड़न धार्मिक होता तो 71 की लड़ाई में बांग्लादेश से लाखों मुसलमान भारत आया, तो वो किससे उत्पीड़ित था? क्या वो शिया से था, ईसाई से था, सिंधी से था या हिंदू से था? वो तो इस्लामिक ही देश है। और पाकिस्तान से इस्लामी देश है, आप कह रहे हो वहाँ गैर मुस्लिमों का उत्पीड़न होता है अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में, वहाँ से जो सिया, भू, हजारा, खलकी लोग भागते रहे हैं पश्चिम देशों में, तो वो किससे उत्पीड़ित हैं? मेरे को ज़रा समझाएं वो। 19 चलो हमने माना नागरिकता देना भारत सरकार का धर्म है। जो 47 में गैर मुस्लिम लोग वहाँ रह गए थे बंटवारे के टाइम पे, उन्हें लाओ, वो भारतीय ही थे, हम उनका स्वागत करते हैं। लेकिन ये 6 कौम क्यों, माइनॉरिटी क्यों? ये बिल जो दर्शाता है तो इसके पीछे सांप्रदायिकता दहाड़ दहाड़ कर चिल्ला रही है कि भारतीय जनता पार्टी ने हिंदुस्तान के मुसलमानों को अपना विरोधी घोषित कर लिया है।
तो क्या आपको लगता है बांग्लादेश, अफगानिस्तान से, पाकिस्तान से मुस्लिम आएंगे यहाँ पर?
वहाँ की माइनॉरिटी तीनों देशों की बहाना है और भारत की माइनॉरिटी निशाना है।
अच्छा, इसके पीछे बड़ी वजह है।
बड़ी वजह है जो कल जो NRC आएगी उसमें देख लेना क्या होगा।
नहीं, NRC के लिए तो मना करा,
हमसे डिबेट करें ना वो टीवी पे,
NRC के लिए तो मोदी जी ने मना किया ना।
अरे ये कहने के कुछ हैं और दिखाने के कुछ हैं इनके दांत। ये चुनाव था दिल्ली का वोट लेने के लिए, यार डिवाइड हो जाए, ये धरने टूट जाएं। अब मुसलमान पढ़ लिख चुका है, ये हमारी माएँ बहनें जो रोडों पे बैठी है ना, वो कहते हैं ऐसे ऐसे चेहरे भयानक कहते हैं, अरे मुसलमान तो रजाई में और औरतें इनकी चौराहे पे, योगी जो है, हाँ ऐसे भयानक भयानक चेहरे।
हाँ। योगी जी।
तो मैं वो कहता है कि हिंदुस्तान छोड़ दें हम, अरे क्या भूत के डर से मकान छोड़ दें हम? इम्पॉसिबल है। हमारे कहते हैं अजान में फजर की में अस्सलातु खैरुन मिनन्नान, आओ कामयाबी की तरफ, अरे फेंक रजाई आंखें खोल हल्ला बोल।
ये मैसेज है योगी के लिए, ठीक है। ये कब तक बेवकूफ़ बनाएंगे? इन माँ बहनों ने घर में बैठ के नमाजें पढ़ी हैं, इस्लाम बचाया, आज रोड पे बैठ के ये संविधान बचाने निकली है, संविधान बचाएंगी।
क्या आपको लगता है संविधान खतरे में है?
बिल्कुल धज्जियां उड़ाई जा रही हैं संविधान की। ये आरएसएस का संविधान थोपना चाहते हैं, इन्होंने पढ़ा ही नहीं है ना ये इतिहास संविधान, इनको तो नफरत है।
क्या
जो एससी को बिठाया इन्होंने, राष्ट्रपति को बिठाया, उससे तो माइनॉरिटी को कटवा देंगे, अल्पसंख्यक को कटवा देंगे, हैं, और बाकी इनको खुद एससी एसटी को खुद काट देंगे। ये समझने की जरूरत है।
तो क्या आपको लगता है जो पूरा मामला हो रहा है इसके पीछे आरएसएस है?
बिल्कुल आरएसएस चलाती है तो इस पार्टी को तो टोटली। और वैसे राजनीतिक पार्टी में वो हिस्सा नहीं लेती है, राजनीतिक पार्टी में कोई चुनाव नहीं लड़ती है वो, नाली खड़ंजे का भी लड़के देख लेना, पता चल जाएगा।
चलिए आइए अंकल जी,
आइए भैया, भाई सब जाइए।
क्या कहोगे सर, 2 महीने हो गए लगातार आंदोलन को, लेकिन सरकार नहीं सुन रही है।
सरकार को सुनना चाहिए। जैसे कि कल हमारी दादियाँ निकली थी, क्या नाम है, पूरे हिंदुस्तान को उन्होंने दावत दी थी कि मोदी के जो हैं हमारे गृह मंत्री AMIT SHAH, उनसे मिलने के लिए जाना है, लेकिन कुछ पुलिस की वजह से बैरिकेड लगा दिए थे उन लोगों ने, जो कि हमारी दादी आगे नहीं पढ़ पाई थी। भाई भी हमारे उसमें काफ़ी साथ थे, तो कुछ वजह थी जो पुलिस ने रोका था।
नहीं, एक तरफ गृह मंत्री कहते हैं कि मिलने आ सकता है मुझसे, दूसरी तरफ बैरिकेडिंग लगवा देते, पुलिस से रुकवा देते।
वो तो कहा जी, लेकिन वही बात है ना कि ना कहते कुछ है करते कुछ है, लेकिन उनको चाहिए जो किया है कम से कम उस बात पर तो पूरा उतरे, क्योंकि हमारी इतनी दादी इतनी इतनी उम्र की है, क्या नाम है, 90-90 साल की, 92-92 साल की, आप देखें किस तरह ठंड के अंदर, आप पिछले उठा के देखें किस कदर ठंड थी, और हमारी माँ बहनें अपने बच्चों को लेके बैठी हैं, क्योंकि इस बात की फिक्र नहीं है हमारे प्रधानमंत्री को, गृह मंत्री साहब को। तो हम यही चाहते हैं कि ना गृह मंत्री ने जो कहा था कि भाई आपको किसी बात पे कोई भी परेशानी आप मुझसे आन के मिलें, और जबकि कहा था, इसी वजह से हमारी दादियों ने और हमारे भाइयों ने कदम उठाया कि दादियों के साथ मिलके एकजुट होके, जो कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब आपस में मिलजुल के जा रहे थे उनसे मिलने के लिए, लेकिन उन्होंने उसको भी नकार दिया।
एक तरफ गृह मंत्री कह रहे हैं कि मुझसे आके मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं, दूसरी तरफ PM MODI ने कल भी कहा कि CAA वापस नहीं होगा।
बिल्कुल
हाँ।
नहीं, CAA तो इंशाल्लाह वापस हो गई है कि हर हाल में होगा, क्योंकि ये मुद्दा CAA किसी का नहीं है, ये सबका है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, ये सबका मुद्दा है। ये अगर एक किसी उसका हो तो बात समझ में आती है, लेकिन मुसलमान को एक जो है अलहदा रख दिया गया प्लेटफॉर्म से हटके, लेकिन हम नहीं चाहते, क्योंकि हमारी माँ बहनें जो आज निकली में जो कि बुरखे में बैठा करती थी, बुरखे में जाया करती थी, आज वो फिर भी अपनी शर्म को छुपाते हुए ये सड़क पे बैठी है कि किसी वजह से ये हमारे हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री गृह मंत्री इस बात को सुन लें कि हमारे इनकी जो औरतें हैं और ये हमारी जिनको प्रधानमंत्री ने कहा था कि इतनी मेहनत करी थी कि भाई 3 तलाक में उन्होंने मेहनत करी थी, अपनी माँ बहनें कहा था उनको, लेकिन उस पर भी वो अटल नहीं उतर रहा है। लेकिन हमारे धार्मिक मामलों के अंदर तो प्रधानमंत्री आगे आ जाते हैं, ये भी तो एक हिंदुस्तान का धार्मिक मामला है जो कि इसके अंदर भी प्रधानमंत्री को चाहिए आगे से आगे बढ़े और ज़रा हमारी माँ बहनों की बात सुने। क्योंकि
सर, आपको नहीं लगता 2 महीने से ज़्यादा हो गए, अब जो महिलाएं आती हैं घर से उनके घर वाले कहते होंगे कि अब तो बहुत समय हो गया, अब क्या करोगे, सरकार नहीं मानने तो घर ही बैठ जाओ।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हमारी माँ बहनों और हमारे जो उनके हस्बैंड वगैरह हैं वो इसके अंदर पूरा कोऑपरेट अपनी एलियाओं के साथ कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। उन्होंने भी उनको नहीं, दिक्कतें आ रही हैं, लेकिन अब क्या करें सर, ये बताइए आप।
नहीं, दिक्कतें तो आ रही होंगी ना।
अगर उसके लिए तो हमारे भाई जो हैं, जो उनके हस्बैंड हैं, तो क्योंकि हस्बैंड जो है उनके, उन्होंने पूरा कोऑपरेट अपनी वाइफ को कर रखा है कि आप ऐसी बात नहीं, आप बेफिक्र रहें।
बाद में तो और ज़्यादा दिक्कत आएगी, दिक्कतों को ख़त्म करने के लिए।
अगर आप चूल्हा जलाती हैं और हम बाहर जाके काम करते हैं, आपके ऊपर और जिम्मेदारी बढ़ गई है। ऐसा नहीं है कि उन पर जिम्मेदारी नहीं बढ़ी है, औरतों पर बहुत जिम्मेदारी बढ़ गई है, लेकिन उनके साथ साथ उनके हस्बैंड जो है उनका पूरा सहयोग कर रहे हैं और यहाँ पर शाहीन बाग के अंदर भी आन आन के छोड़ के जाते हैं। और जो जो औरतों का प्रोग्राम होता है हमारी माँ बहनों का, उस टाइम से वो अपनी यहाँ से फारिग होकर चली जाती हैं, फिर दूसरी औरतें उसी तरह से आ जाती हैं, क्योंकि उनका आना ज़रूरी है। क्योंकि ये हमारा जो प्रोटेक्स है, हमारी दादियों के साथ जो बैठ के चल रहा है, ये हमारी माँ बहनें और हमारे भाई मिलके सारे के सारे एकजुट होके उस काम को कर रहा है। क्योंकि हमारे भाइयों के पास जिस तरह से टाइम मिल जाता है, वो अपनी ड्यूटी को अपनी पूरी करके उस तरह से टाइम निकालते हुए अपने क्या नाम है इस प्रोटेक्स के अंदर उन लोगों का साथ देते हैं।
सर, लगातार जैसे आंदोलन हो रहा, अब उम्मीद तो नहीं लग रही है सरकार की बातों से, लेकिन क्या आने वाली गवर्नमेंट को अगर सरकार बदलती है उससे उम्मीद की जाएगी?
नहीं नहीं, बिल्कुल उम्मीद की जाएगी, क्योंकि इस पर जो है देखिए पूरी दुनिया के अंदर एक उधम मचा पड़ा हुआ है इस बात का कि किस तरह से हिंदुस्तान के अंदर देखो मुसलमान के साथ कैसा हाल हो रहा है। ऐसा नहीं है, ऐसा ये भूल जाए कि ना मैं कि हिंदुस्तान के हमारे प्रधानमंत्री गृह मंत्री साहब भूल जाएं इस बात को कि ये जो है बाहर अलग मुल्कों में प्रदर्शन हो रहा है। इस बात का आप भी देख रहे हैं चैनलों पर और यूट्यूब पर भी आपके सबके आ रहा है, क्योंकि ये मुद्दा छोटा मोटा नहीं है, ये मुद्दा बहुत बड़ा चल रहा है सर।
तमाम जगहों पर शाहीन बाग मौजूद बन रहा है, जैसे कि बिहार, पश्चिम बंगाल। क्या जो चुनाव होने वाले हैं बिहार में अक्टूबर नवंबर में, कहीं उनका झलक दिखेगा क्या बिहार?
देखिए वो तो पॉलिटिक्स की बात है, क्या नाम है, वो तो वो लोग समझें, लेकिन हमारा तो मकसद यही है कि ये NRC और CAA जो आ जा रहा है, क्या नाम है, ये गलत है। हम तो इसके उस पर बैठे हुए हैं, हमें किसी चुनाव से नहीं लेना, जो कि हमारे दिल्ली के अंदर भी अभी चुनाव हुए हैं, बहुमत से सरकार आई है, लेकिन हमने उसकी तरफ भी नहीं देखा, हमने तो अपना मुद्दों पर लड़ना है।
पूरा चुनाव तो शाहीन बाग के ऊपर हुआ है।
वो तो देखिए आप देखिए, ये अगर आप कह रहे हैं तो क्या नाम है शाहीन बाग पे हुआ है, ठीक है आपकी बात, लेकिन शाहीन बाग के अंदर जो कि चुनाव जो हुआ है, ये हमारे प्रधानमंत्री गृह मंत्री साहब ने कहा था कि भाई बटन इतनी ज़ोर से दबाना कि करंट शाहीन बाग पहुँचे, लेकिन शाहीन बाग नहीं पहुँचा करंट, वो शाहीन बाग से हट के वो इनके मुख्यालय पर पहुँच गया है। बिल्कुल हम तो यही कहना चाहेंगे गृह मंत्री साहब से, जो आपने वादा किए हैं, हमारी दादियों को बुलाया गया था और हमारे भाइयों के साथ जो कि एक मीटिंग करने के लिए आपने कहा था कि हमारे पास आइए, तो उस बात पर उतर जाए, बड़ी मेहरबानी होगी आपकी।